नमस्कार, हनुमानगढ़ राजस्थान से मैं आनंद जैन आप सभी का आपके पसंदीदा ShreeDevi Classes यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं, जहां हम विज्ञान, इंजीनियरिंग और प्रबंध के विषयों पर रुचि बढ़ाने और विषय समझ को बेहतर बनाने के लिए काम कर रहे हैं। आज हमारी एंटरप्रेन्योरशिप और स्टार्टअप प्लेलिस्ट में जानते हैं भारत में प्रचलित सबसे ज़्यादा राजस्व अर्जित करने वाला indirect tax GST के बारे में, समझते हैं गुड्स और सर्विस टैक्स के बारे में और जानेंगे क्या है Tax structure, क्या है भारत में प्रचलित टैक्स की अलग-अलग प्रकार की रेटें, GST में Composition scheme क्या है और जानते हैं वैट की जैसी GST में input tax credit स्कीम क्या है, समझेंगे GST नेटवर्क के बारे में और जानेंगे अलग-अलग प्रकार की GST Returns और उनको किस तरह से फाइल किया जाता है उनके बारे में। तो शुरू करते हैं goods and service tax GST. अप्रत्यक्ष कर, indirect tax इस प्रकार के कर हैं जिनकी वसूली तो एक पक्ष से की जाती है लेकिन अंततः उनका बाहर का वहन कोई दूसरा पक्ष करता है। और भारत में सीमा शुल्क, उत्पाद शुल्क, कस्टम ड्यूटी और एक्साइज ड्यूटी के साथ-साथ GST कुछ प्रचलित अप्रत्यक्ष indirect टैक्सेस के उदाहरण हैं। तो GST एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है, indirect tax है, जो वस्तुओं और सेवाओं पर जब लगाया जाता है तो अंततः जो अंतिम उपभोक्ता है वो सारे उस कर को वहन करता है, लेकिन इसकी वसूली वस्तु के निर्माता, थोक विक्रेता और खुदरा विक्रेता जैसे बिचौलियों से की जाती है। तो वसूली तो किसी बिचौलिए पक्ष से की गई, लेकिन अंततः कर का जो भार है वो अंतिम उपभोक्ता ने वहन किया है। गुड्स और सर्विस टैक्स GST या वस्तु और सेवा कर के बारे में जानकारियां समझते हैं। जो भारत में प्रचलित वस्तु और सेवा कर है, goods and service tax GST है, वो एक बहुत व्यापक कर प्रणाली है जिसने पूर्व में प्रचलित अनेक प्रकार के करों को समेटकर उनके स्थान पर एक अकेला व्यापक प्रतिनिधित्व वाला कर व्यवस्था बन गई है। ये बहुस्तरीय है जो अलग-अलग स्तरों पर लगाई जा रही है और वस्तुतः वह गंतव्य आधारित अप्रत्यक्ष कर प्रणाली है जिसमें कमोडिटी को अंत में कंज्यूम जहां किया जाता है, अंतिम उपभोक्ता जहां होता है वहां ये कर लागू होता है। निर्माता के बजाय ये कंज्यूमर के एंड पर अप्लाई होता है। भारत में GST को 1 जुलाई 2017 को लागू किया गया था और GST ने लागू होने के बाद भारत में कराधान की जो कर को राजस्व के रूप में लेने की जो व्यवस्था थी उस संरचना को सरल बनाया है और करों के जो व्यापार पर व्यापक प्रभाव होते हैं उन प्रभावों को कम किया है और पूरे देश में एक जैसा बाजार बनाने की, एकीकृत बाजार बनाने की रूपरेखा बनाई है। इस GST ने उस समय जो केंद्र और राज्य सरकारों के द्वारा जो अलग-अलग प्रकार के अप्रत्यक्ष कर लगाए जाते थे, जैसे केंद्रीय उत्पादन शुल्क, सेवा कर राज्यों के द्वारा लगाए जाने वाला वैट, केंद्रीय सेल टैक्स या स्थानीय निकायों के द्वारा लगाए जाने वाली चुंगी, ऑक्ट्रॉय हुई, एंट्री टैक्स हुए या कोई दूसरा स्थानीय कर हुआ या कोई विशेष वस्तुओं पर लगने वाले लग्जरी टैक्स या इंटरटेनमेंट टैक्स हुए, उन सब के स्थान पर पूरे भारत में एक ही टैक्स पूरे राष्ट्र का GST के रूप में आ गया। आज के इस लर्निंग वीडियो में हम GST के बारे में एक विस्तृत सभी पक्षों का अवलोकन करेंगे। हम जानेंगे कर संरचना के बारे में, कर की दरों के बारे में, GST में Composition scheme और input tax credit स्कीम्स के बारे में, साथ में GST नेटवर्क और अलग-अलग प्रकार की GST Returns और उन्हें भरने की जो कार्य व्यवस्था है उसे जानेंगे। तो शुरू करते हैं GST की कर संरचना से। GST एक गंतव्य आधारित कर है। इसका अर्थ है कि ये अपने वस्तु या सेवा के उत्पत्ति के स्थान की बजाय जहां इसको अंत में उपभोग किया गया है उस बिंदु पर लगाया जाता है। जैसे कोई वस्तु का उत्पादन महाराष्ट्र में हुआ है लेकिन इसका इस्तेमाल उत्तर प्रदेश में हो रहा है तो GST उत्तर प्रदेश में लागू होगी। हमारे देश भारत में GST की जो कर संरचना है वो एक दोहरी कर प्रणाली है। संवैधानिक व्यवस्था के अनुसार इस GST कर संरचना में दो घटक शामिल हैं, जिसमें केंद्र सरकार के द्वारा लगाए जाने वाला केंद्रीय माल और सेवा कर सेंट्रल GST है और राज्य सरकारों के द्वारा वस्तु या सामग्रियों पर लगने वाला स्टेट GST है। और दोनों जो घटक हैं वो कुल कर में आधा-आधा हिस्सा रखते हैं। यदि किसी वस्तु या सेवा पर GST की कर दर 18% है तो उसमें केंद्रीय माल और सेवा कर सीजीएसटी आधा 9% है और शेष आधा 9% अंश स्टेट GST के रूप में शामिल होगा। तो अगर कोई वस्तु एक ही राज्य के अंदर व्यापार की जा रही है, कोई सेवा या वस्तु का एक ही राज्य के अंदर लेन देन हो रहा है, तो उस पर दोनों केंद्रीय माल और सेवा कर और राज्य माल और सेवा कर बराबर बराबर 50-50% लगेंगे। और अगर वो एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच में व्यापार हुआ है वस्तु या सेवाओं का, तो उस पर एक एकीकृत वस्तु और सेवा कर लागू होगा। तो अंतर्राज्यीय लेन देन पर जो एकीकृत वस्तु एवं सेवा कर होता है वो पूरा का पूरा केंद्र सरकार द्वारा एकत्र किया जाता है, जबकि राज्य के अंदर होने वाले व्यापार को केंद्र और राज्य के द्वारा बराबर आधा आधा बांटा जाता है। लेकिन सभी करों का संग्रह का काम केंद्र सरकार के अंगों के द्वारा किया जाता है।
भारत में अगर GST करों की दरों के बारे में जानें तो हमारे देश में पांच अलग-अलग प्रकार के टैक्स स्लैब वर्तमान में कार्यरत हैं। कुछ वस्तुओं और सेवाओं पर कर की छूट बनाई गई है, जैसे खाद्यान्न पदार्थ हुए, ताज़ा सब्जियां हुई, ताज़ा दूध या सुनने के यंत्रों की बात हुई तो उन पर कर में छूट है, अर्थात इन पर जीरो प्रतिशत की दर से कर लगाया जाता है। तो ये असेंशियल अनिवार्य उपभोग की वस्तुएं हैं। वहीं जो इन वस्तुओं का बड़े स्तर पर उपभोग किया जाता है, जो वस्तुएं मास कंजम्पशन की है, जैसे चाय, कॉफ़ी, चीनी, दूध या खाद्य दूसरे सामान, एलपीजी गैस, इन पर पाँच प्रतिशत की दर से GST लगाया जाता है। जो मानक GST दर है वो बारह प्रतिशत है और वो अधिकांश उपभोग की सेवाओं पर लगाई जा रही है, जैसे फल फूल हुए, पेय पदार्थ हुए, बायोगैस हुई, फर्टिलाइजर हुए, चमड़े से बनी वस्तुएं हुई, दूसरे घरेलू बर्तन हुए, ट्रैक्टर या बिजली से चलने वाले वाहन या बाईसाइकिल वगैरह हुई। जो विशेष प्रकार के कंज्यूमर आइटम है, जैसे toothpaste, refined sugar, cornflake, ice cream, कुछ इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट, इन पर अठारह प्रतिशत की दर से GST लगाई जाती है। वहीं जो विलासिता की वस्तुएं हैं, लग्जरी आइटम्स हैं, जैसे एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर, बड़ी कार, सैनिटरी वेयर, इन पर अधिकतम अट्ठाईस प्रतिशत की दर से कर लगाया जाता है। वहीं कुछ विशेष वस्तुओं पर, जैसे लग्जरी कारों, तंबाकू के उत्पादों, विशेष प्रकार के मोटर वाहन, एरेटेड जो ड्रिंक्स होते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह होते हैं, उन पर सेस उपकर भी लगाया जाता है। उपकर लगाने का जो मूल उद्देश्य है वो GST के कार्यान्वयन से जब वो वेट को प्रतिस्थापित कर रहा था तो राज्यों के राजस्व में नुकसान हो रहा था, तो उस नुकसान की भरपाई इस उपकर सेस के द्वारा की जा रही है। और ये सेस किन वस्तुओं पर लगेगा, कब तक लगेगा, इसका निर्धारण GST परिषद द्वारा किया जाता है। GST परिषद को समझते हैं। GST परिषद तैंतीस सदस्यों का एक संवैधानिक निकाय है और इस GST परिषद, GST council का गठन कर की दरों, वस्तुओं में किन पर छूट होगी, क्या हमारी कर गणना में सीमाएं होंगी और GST से संबंधित जो अलग-अलग मामलात हैं, पहलू हैं, उन पर निर्णय लेने के लिए किया गया है। और GST परिषद की अध्यक्षता केंद्रीय वित्त मंत्री करते हैं और जो केंद्र सरकार में राजस्व मंत्री हैं वो और सभी राज्यों के और संघ शासित प्रदेशों के जो वित्त मंत्री हैं वो इसके सदस्य होते हैं। और GST council हर तिमाही पश्चात अपनी बैठक करके GST में संशोधन या परिवर्तन संबंधी निर्णय कर सकती है। समझते हैं GST में Composition scheme, कंपोजिशन योजना क्या है। कुछ छोटे करदाता हैं जो व्यापारी हो सकते हैं, निर्माता हो सकते हैं, रेस्टोरेंट या कोई सेवा प्रदाता हो सकता है, जिनका वार्षिक कारोबार निर्माता और व्यापारी और सर्विस प्रोवाइडर के लिए 50 लाख या आधा करोड़ से कम है, और रेस्टोरेंट जो अल्कोहल सर्व नहीं करते हो उनके लिए अगर ये सीमा ढाई करोड़ से कम टर्नओवर की है तो उन पर कंपोजिशन योजना का विकल्प लागू हो सकता है। लेकिन कंपोजिशन योजना में आइसक्रीम बनाने वाले, पान मसाला, शराब और तंबाकू के निर्माता हैं या ऐसे व्यापारिक और सेवा संगठन हैं जो दो राज्यों के बीच में आपूर्ति का काम करते हैं, वो कंपोजिशन योजना का विकल्प नहीं चुन सकते हैं। जब कोई व्यापारी या सेवा प्रदाता composition scheme का विकल्प चुनेगा तो उसे GST पोर्टल पर लॉगिन करके ऑनलाइन GST का Composition scheme का सीएमपी जीरो दो रिटर्न दाखिल करनी होगी। अब ऐसे Composition scheme में पंजीकृत कोई डीलर अपने ग्राहकों से GST का टैक्स नहीं ले पाएगा। उसे एक टर्नओवर पर निर्धारित प्रतिशत मात्रा में टैक्स को अपनी जेब से, अपने मुनाफे में से निकालकर जमा कराना होगा। और ऐसे Composition scheme के करदाता को उसके द्वारा जो भी मालिया सेवाओं के लिए बिल जारी किए जाते हैं उन बिलों पर वो Composition scheme पे कर योग्य व्यक्ति है ऐसा उल्लेख करना होगा। और जो कंपोजिशन योजना का करदाता है वो जो अपनी सरलीकृत रिटर्न पूरे वर्ष भर के व्यापार के लिए जमा करेगा उसमें टर्नओवर पे अगर वो निर्माता या ट्रेडर है तो एक प्रतिशत की दर से, और अगर वो सेवा प्रदाता है तो छः प्रतिशत की दर से, और ऐसे रेस्टोरेंट जो अल्कोहल सर्व नहीं करते हैं जिनका कुल टर्नओवर ढाई करोड़ से कम है वो पाँच प्रतिशत की दर से अपने टर्नओवर पर GST जमा करेगा। और इस जमा GST में आधा आधा हिस्सा सेंट्रल GST और स्टेट GST का रहेगा। एक कंपोजिशन डीलर को जो त्रैमासिक विवरण सीपीएम जीरो आठ जमा कराता है पोर्टल पर, उसके साथ कर का भुगतान अपने टर्नओवर पर निर्धारित प्रतिशत मात्रा में करना आवश्यक है। और इस हेतु वो तिमाही की जो समाप्ति है उसके बाद वाले महीने में 18 तारीख तक अपनी त्रैमासिक विवरण को कर सहित जमा कर सकता है। साथ ही वो सालाना रिटर्न के रूप में GST रिटर्न चार फॉर्म को अगले वित्तीय वर्ष की 30 अप्रैल तक दाखिल कर सकता है। और जब कोई Composite योजना को स्वीकारता है तो वो GST कंप्लायंस की, अनुपालन की जो बहुत सारी ज़रूरतें हैं, जैसे मासिक रिटर्न भरना, रिकॉर्डों की किताबों को सुरक्षित रखना, प्रत्येक मालिया सेवा देते समय चालान जारी करना, उनसे बच जाता है। तो ये अनुपालन करने में आसान हो जाता है। टैक्सेशन रेट सिंप्लीफाइड हो गई है, जो टर्नओवर की एक प्रतिशत, पाँच प्रतिशत या छः प्रतिशत मात्र है। टैक्स की लाइबिलिटी भी ऐसे करदाताओं पर कम हो जाती है और उन्हें कागजी काम भी कम ज़रूरत रहती है। तो ये कुछ एडवांटेज हैं जो Composition scheme को फेवरेबल बनाते हैं। वैल्यू एडेड टैक्स वैट की भांति GST में भी input tax credit ITC की व्यवस्था है। input tax credit या ITC का अर्थ है कि कोई कर योग्य व्यक्ति जब कोई सामान या सेवा अपने व्यापार के लिए उपयोग करता है या उपयोग करेगा तो उन वस्तुओं और सेवाओं की खरीद पर उसने जो भुगतान किया है उसमें शामिल माल और सेवा कर GST का क्रेडिट उसे मिलेगा। अर्थात जो उसने GST का भुगतान किया है उस GST की वापसी या प्रत्यय उसको हो जाएगी। लेकिन ध्यान रहे, एक कर योग्य व्यक्ति से बिक्री कर पर दे GST से input tax credit ITC तभी कम किया जाएगा जब वो पोर्टल पर, जो GST नेटवर्क का पोर्टल है उस पर GST की रिटर्न टू बी की सभी शर्तों को पूरा कर दे। और ऐसी स्थितियों में कोई व्यवसायी जो अपनी आउटपुट है, जो वस्तुएं और सेवाएं उसने बेची है, उन पर जो उसकी GST देयता बनती है, उस देयता में से अपनी input tax credit जो उसने कच्चे माल और सेवाओं आदि पर भुगतान की है उसे घटाकर शेष राशि का भुगतान कर सकता है। हालांकि GST में ITC के द्वारा input tax credit से कर की चोरी को रोकने के लिए कुछ विशेष प्रकार की शर्तें लगाई हुई है, समय सीमा भी निर्धारित है और कुछ दूसरे प्रतिबंध भी लगाए गए हैं। तो अगर कोई इन शर्तों, समय सीमा और प्रतिबंधों के अनुपालना में GSTR to be return भरता है तो वो input tax credit प्राप्त कर सकता है। समझते हैं GST नेटवर्क GSTN क्या है। GST नेटवर्क GST की व्यवस्थाओं को बनाए रखने के लिए, उसके सुचारू संचालन के लिए जो सूचना तकनीकी आईटी आधार है वो आधारभूत ढांचा GST नेटवर्क है। और ये सभी करदाताओं, कर अधिकारियों और दूसरे जो सेवा प्रदाता GST की कंसल्टेंसी करने वाले लोग हैं, उन हितधारकों के लिए एक आईटी इनेबल्ड बुनियादी संरचना है और वो समस्त प्रकार की सेवाएं प्रदान करता है। इस GSTN के मजबूत आईटी बुनियादी ढांचे में मेन GST सर्वर है, GST से संबंधित जो सर्विस प्रोवाइडर है, सेवा प्रदाता हैं, उनका सर्वर है, दूसरे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स हैं और हम GST के सर्विस प्रोवाइडर के इकोसिस्टम को ऐसा बना चुके हैं कि वो वेब पोर्टल इंटरनेट पे मेन कंप्यूटर से चलाया जा सकता है, मोबाइल एप्लीकेशंस से भी इस्तेमाल किया जा सकता है, बहुत सारे अकाउंटिंग पैकेजेस को भी ये सपोर्ट करता है। ईआरपी और जो कस्टम एप्लीकेशंस हैं उनके साथ भी हम GST नेटवर्क का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसकी मदद से कोई करदाता अपना पंजीकरण करा सकता है, चालान जनरेट कर सकता है, इनवॉइस अपलोड कर सकता है, रिटर्न को जमा कर सकता है, अपना लेज़र बना सकता है। और ये जो पूरा GST नेटवर्क है उसे सुचारू और सुरक्षित कामकाज के लिए बनाया गया है और साथ ही साथ ये जितने भी कानून और विनिमय लागू हैं उनकी अनुपालना कराएगा और सभी प्रकार की जानकारियाँ और आंकड़ों को सुरक्षित, गोपनीय रखेगा। GST नेटवर्क सभी करदाताओं के लिए पंजीकरण, रजिस्ट्रेशन, रिटर्न को जमा करने की filing process, चालान जनरेट करना, रिफंड या ऑडिट या किसी अपील से संबंधित मामलों के लिए और दूसरी अनुपालना संबंधी गतिविधियों के लिए सुविधा प्रदान करता है। और इसे तो प्रत्येक करदाता को हम पंद्रह अंकों का जो income tax का पैन आधारित पहचान पत्र है उस अनुरूप एक GST नंबर दिया जाता है, जिसे हम लोकप्रिय रूप से GSTN के रूप में जानते हैं। कोई करदाता अपने GST बकाया या GST कर का भुगतान किसी भी तरीके से कर सकता है। वो नेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकता है, क्रेडिट या डेबिट कार्ड्स का इस्तेमाल कर सकता है, किसी पेमेंट गेटवे का इस्तेमाल करके भी वो भुगतान कर सकता है। तो किसी भी अधिकृत भुगतान मोड से GST का भुगतान इस GST नेटवर्क पर किया जा सकता है। भारत में GST कर की अनुपालना हेतु करदाताओं को जो GST नेटवर्क का पोर्टल है उसके माध्यम से अलग-अलग प्रकार की GST रिटर्न को दाखिल फाइल करना होता है। इनमें से कुछ returns GST return one, two, three B, five, five A, six, seven और एट, ये मंथली रिपोर्ट हैं जिन्हें प्रत्येक माह के बाद करदाता को GSTN पोर्टल पर इलेक्ट्रॉनिक तरीके से फाइल करना पड़ता है, दाखिल करना पड़ता है, जिसमें वह अपने व्यवसाय के लेन देन की सभी प्रकार की रिपोर्ट इंदराज करता है, अपनी कर देनदारियों की गणना कर सकता है और input tax credit का दावा प्रस्तुत करके वो छूट ले सकता है। कुछ Returns क्वार्टरली हैं, प्रत्येक तिमाही के बाद जमा करनी होती हैं, जिसमें GSTR वन और GSTR थ्री बी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कुछ विशेष प्रकार के कंपोजिशन वाले GST रजिस्टर्ड जो डीलर होते हैं उन्हें वार्षिक जो रिटर्न फाइल होती है उसे GSTR फोर कहते हैं। और प्रत्येक GST रजिस्टर्ड डीलर को जो एनुअल रिटर्न भरनी होती है वो GSTR नाइन है। कुछ Returns जैसे अगर किसी को GST को कैंसिल करना है, सरेंडर करना है, तो वो GSTR टेन से ऐसा कर सकता है। सबसे महत्वपूर्ण GST रिटर्न GSTR वन है, जो सारी उसकी एक्सटर्नल सेल्स, बाहरी आपूर्तियों को समाहित करती है और इसे हम मासिक और त्रैमासिक दोनों रूप में दाखिल करते हैं। और इस GSTR वन में कोई भी करदाता अपनी बिक्री, निर्यात, जो उसने GST कर एकत्र किया है, पिछली रिटर्न में अगर कोई संशोधन है तो उसका चालानवार विवरण जैसी जानकारियां शामिल करता है। और ऐसी मासिक GSTR वन रिटर्न को अगले महीने की 10 तारीख तक दाखिल करना होता है। वहीं जो त्रैमासिक GSTR रिटर्न है उसे कोई तिमाही के अंत के अगले महीने में 13 दिनों के भीतर जमा करा सकता है। और इस हेतु करदाता को जो GST नेटवर्क पोर्टल है उसमें लॉगिन करना है अपने GST टिन नंबर से और नेविगेट करके GSTR वन पेज पर चला जाना है। फिर वो मासिक है या त्रैमासिक है वो विकल्प वो चयन करेगा और जब सारे आंकड़े भर देगा तो यही GSTR पूरे रिपोर्टिंग अवधि की एक समरी प्रस्तुत कर देगी। हमें अगर कोई इसमें संशोधन करना है तो वो जानकारियां भरी जा सकती है GSTR रिटर्न वन को प्रीव्यू लेके। अगर सब कुछ सही है तो सबमिट करके सभी आंकड़ों को फ्रीज किया जा सकता है और GSTR वन रिटर्न को हम डिजिटल सिग्नेचर से या कोई इलेक्ट्रॉनिक वेरिफिकेशन प्रोसेस से जमा करा सकते हैं, दाखिल कर सकते हैं, फाइल कर सकते हैं। GST return two A auto generated auto populated purchase register है, स्वयं उत्पन्न होने वाला एक खरीद रजिस्टर है जो पोर्टल खुद पैदा करता है। इसमें आपूर्तिकर्ता द्वारा उनके GSTR वन में रिपोर्ट की गई जानकारियों से जो आपूर्तियां खरीदी गई हैं उनका विवरण शामिल होता है और करदाता विभिन्न आपूर्तिकर्ताओं से की गई खरीदारी के खिलाफ अपने input tax credit के दावों की सटीकता को सत्यापित करने के लिए GSTR टू ए को देख सकता है। तो इसकी मदद से हम input tax credit उसकी गणना और दावा कर सकते हैं। जो GSTR थ्री बी रिपोर्ट है वो एक मासिक सारांश की रिटर्न है जिसमें दी गई मासिक अवधि के लिए करदाता की कुल बिक्री, खरीद और input tax credit का सारांश दिया हुआ होता है। ये प्रत्येक बिल या चालान के स्तर का सूक्ष्म विवरण तो नहीं रखती, लेकिन कितना कर दिया जा चुका है, कितना input tax credit के लिए दावा किया जा रहा है, कितना भुगतान करने योग्य राशि है, इन सब की गणना का सारांश प्रदान करता है। और एक GSTR three B return को एक महीना खत्म होने के बाद अगले महीने की 20 तारीख तक दाखिल किया जाता है। GST रिटर्न नौ वार्षिक रिटर्न है। इसे हम पूरे वित्तीय वर्ष में जो हमने बाहर माल भेजा है, जो माल हमने खरीदा है, सारी बाहरी और आवक आपूर्तियों की जानकारियां होती हैं। हमें कितना input tax credit प्राप्त हुआ है, कितना कर हमने भुगतान किया है, उस संबंध की एक समेकित पूरी इकट्ठी की गई सारांश हमें मिल जाता है। और इसे हम करदाता की जो एनुअल ऑडिट रिपोर्ट है, लेखा परीक्षक जो वित्तीय विवरण है, साथ ही साथ हमने जो मासिक और त्रैमासिक Returns भरी थी GSTR वन और GSTR थ्री बी, उसमें किए गए डाटा का मिलान इसी वार्षिक रिपोर्ट में हो जाता है। किसी वार्षिक GSTR रिटर्न नाइन को अगले वित्तीय वर्ष के 31 दिसंबर तक दाखिल किया जाता है। अगर कोई करदाता का वार्षिक कारोबार एक निर्धारित सीमा से अधिक राशि का है तो उसे GSTR नाइन के साथ एक दूसरी समाधान विवरण GSTR नाइन सी भी जमा करना होता है। इस नाइन सी को भी GSTR नाइन की भांति ही 31 दिसंबर तक दाखिल या फाइल किया जा सकता है। GST रिटर्न वन, थ्री, थ्री बी और GST रिटर्न नाइन सभी करदाताओं के द्वारा फाइल की जाती है। वहीं कुछ अन्य रिटर्न हैं जो विशिष्ट श्रेणियों के करदाताओं के लिए लागू होती है, जैसे Composition scheme के करदाता हैं वो GST रिटर्न चार भरेंगे। इसी तरह से जो अनिवासी करदाता है वो GSTR पाँच भरेंगे। जो इनपुट सेवा वितरक हैं, सर्विस प्रोवाइडर हैं, वो GSTR छः में अपने आंकड़े दाखिल करेंगे। ये सभी GST रिटर्न है। GST कार्य व्यवहार और रिपोर्टिंग में पारदर्शिता, जवाबदेही और सटीकता सुनिश्चित करती है और इन सब Returns की मदद से भारत में जो GST शासन प्रचालन है उसमें प्रभावी रूप से पूरे तौर से नियंत्रण किया जा सकता है और किसी भी करदाता को दंड और अनुपालन संबंधी समस्याओं से बचने के लिए अपनी जो भी निर्धारित GST रिटर्न है उसे सही ढंग से और निर्धारित समय सीमा के भीतर दाखिल करना बहुत महत्वपूर्ण है और इस हेतु किसी विशेषज्ञ सेवा प्रदाता का भी सहयोग लिया जा सकता है। शुरुआती दौर में जब जुलाई 2017 पे भारत में GST को लागू किया था तो ये शुरुआत से ही अनेक विवादों में और करदाता और हितधारकों के लिए समस्याओं का कारण बन गया था। इसीलिए हमें GST की प्रक्रियाएं, उनके कानूनों में कई प्रकार के संशोधन और परिशोधन करने पड़े और इन सबको हमने सभी हितधारकों से जो फीडबैक मिला था और GST के भारत में कार्यान्वयन के दौरान जो बुरे अनुभव हुए थे उनके आधार पे इन संशोधनों और परिशोधनों को किया गया था। निश्चित रूप से GST लागू होने से हमारे कर ढांचे का रैशनलाइजेशन, युक्तिकरण हुआ है। अब उसका ढांचागत व्यवहार सही प्रतीत होता है। इससे पूरे देश में कर चोरी में कमी आई है, कर आधार का, कर देने वाले दाताओं की संख्या का व्यापक विस्तार हुआ है। इससे अंतर्राज्यीय जो व्यापार होता है वो कम बाधाओं से ज़्यादा सुविधाजनक बना है। स्थानीय टैक्स कम होने से चौकियां, ऑक्ट्रॉय की झंझट समाप्त हो गए हैं और इससे आवागमन सुलभ हो गया है। लागत और समय आवागमन में सामग्रियों को इधर उधर जाने में काफ़ी असरकारी तरीके से कम हुआ है। कुल मिलाकर GST ने हमारे कर आधार को व्यापक बनाने, उसकी कंप्लाइंस, अनुपालना में सुधार करके कर संग्रह में अच्छी खासी वृद्धि कर दी है। हालांकि इसके कार्यान्वयन में हमेशा चुनौतियां नहीं हैं। इसने महंगाई पर भी असर डाला है जिसका सभी आम जनों पर असर आया है और खासकर छोटे व्यापारी और बहुत सारे लघु उद्यमियों को GST लागू होने से काफ़ी परेशानियां हुई हैं, उनकी बहुत सारी कागजी गतिविधियों में वृद्धि हुई है, उन्हें इस हेतु सलाहकार रखने पड़े हैं और उनके कुछ गैर ज़रूरी खर्चों में वृद्धि हो गई है। उम्मीद है इस बेहद ज्ञानवर्धक लर्निंग वीडियो की मदद से आपको goods and service tax GST की अच्छी समझ बनी है। आपने कर का ढांचा, कर की दरें, composition scheme, input tax credit scheme, अनेक प्रकार की GST रिटर्न, GST नेटवर्क की वर्किंग, इनको अच्छी तरह से समझा है। हमारी इसी श्रृंखला की दूसरी लर्निंग वीडियो भी आपकी उद्यमिता विकास में विषय समझ को बेहतर बनाएगी। आप इन्हें अपने अध्ययन में तो शामिल कर ही सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी साझा कर सकते हैं, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। अगर आपको इस वीडियो और दूसरी वीडियो से संबंधित नोट्स चाहिए तो आप चैनल की यूट्यूब मेंबरशिप ज्वाइन करें। हमारी टीम सभी यूट्यूब चैनल मेंबर्स के लिए स्टडी मटेरियल सपोर्ट सिस्टम भी मैनेज करती है, जो आपकी अध्ययन में मदद करेगा। आप अच्छा पढ़ें, तरक्की करें, अच्छा समय गुजरे। Thank you very much.